हेलो एवरीवन, सभी को नमस्कार। और चलिए आज जो मैं शेयर कर रही हूँ ना, बहुत ही आसान सा रेसिपी है ये। और ये रेसिपी है पोहे की। और Pohe ki recipe तकरीबन घरों में तो बनती ही होगी मेरे ख्याल में। ज़्यादातर लोग आजकल हेल्थ कॉन्शियस हो गए हैं और संडे हो या मंडे ज़रूर Pohe ki recipe बनाते हैं और खाते हैं। आज जो मैं बनाने जा रही हूँ वो भी बहुत ही यूनिक है, बिल्कुल ही खिली खिली सी बनेगी। और ये है Pohe ki recipe. तो पोहा जो होता है ना, तो वो ज़्यादातर मुंबई वगैरह में बहुत अच्छे मिलते हैं और वहाँ के पोहे आप देखेंगे बिल्कुल ही खिली खिली होती है। आज मैं वैसा ही एक ट्रिक के साथ बताऊंगी कि कैसे इतनी खिली खिली पोहे बनते हैं, क्योंकि हम जो बनाते हैं अक्सर हाँ घरों में तो थोड़ी चिपचिपी हो जाती है। चलिए पोहे को ना पहले अच्छे से धो लेना है। धोना बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर नहीं धोएंगे तो इसके ऊपर थोड़ा सा पाउडर जैसा होता है जो कि खाने में जा सकता है और हो सकता है कि आपकी तबीयत या हेल्थ पे कोई असर पड़े। तो पहले उसको खूब अच्छे से धो लेना है रगड़ रगड़ के। हो सके तो फ्रेश वाटर में धो लीजिए क्योंकि उससे अच्छे से निकल जाता है सारा चीज़। मैं बस धोने का तरीका बता रही हूँ और इसको मैं नल में डायरेक्ट जा कर के इसको अच्छे से धोऊंगी। तो वॉश बेसिन में ले जाऊंगी और वहाँ के जो नल होते हैं उसमें अच्छे से धोऊंगी। इसको धोने के बाद थोड़ी देर के लिए आपको ऐसे ही गीला छोड़ देना है, जैसे कि मैं अभी इसे छोड़ रही हूँ। और उसके बाद थोड़ी देर के बाद, मतलब पाँच सा पाँच सात मिनट नहीं, दो तीन मिनट के बाद इसे आप देखेंगे तो ये थोड़ा सा फूला हुआ आपको लगेगा। अब इसमें हम फिर से इसको धोएंगे जिससे कि अच्छे से पानी इसके अंदर चला जाए। अब जो सीक्रेट चीज़ है मैं शुरू में ही बता देती हूँ, इस पर आप नींबू का रस थोड़ा सा डाल दीजिए। जब ही नींबू का रस थोड़ा सा डाल के थोड़ी देर के लिए छोड़ेंगे तो ये बहुत अच्छे से इस ये जो पोहा है, Pohe ki recipe वो बनके तैयार होगी। तो चलिए इसको हम अब थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने देते हैं और इसके बाद का जो प्रोसेस है वो शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने फ्राइंग पैन में तेल लिया है, कोई भी कुकिंग कुकिंग ऑयल ले सकते हैं आप। और मैंने यहाँ पे एक कटोरी मूंगफली डाली है। तो ये मूंगफली वाली या आप कहते हैं ना वो बटाटा कांदा जो पोहे होते हैं, मैं वही आज बना रही हूँ। तो कांदा पोहे जो होते हैं ना वो थोड़े से अलग स्टाइल में बनते हैं। वैसे तो आप सीजनल जैसे कि पोहे बनाने का तरीका होता है उससे अलग बनाना चाहेंगे तो उसमें जैसे सब्जियां काट के डाल दी और वो सारी चीज़ें डाल दी, लेकिन स्पेशल जो होता है जो पुणे और मुंबई वाला वो यही होता है Kanda poha. और Kanda poha banane ki recipe आज मैं शेयर कर रही हूँ। बहुत ही यूनिक तरीका है, ज़रूर बना कर के खाइएगा और फिर मुझे बताइएगा कि आपको कैसी लगी ये रेसिपी।
मूंगफली को मैंने हल्का ड्राई रोस्ट कर लिया है और उसके बाद तेल जो गर्म था उसी तेल के अंदर मैंने राई डाल दी। एक चम्मच राई डाली है मैंने। मैं थोड़ा सा राई ज़्यादा ही डालती हूँ, आप चाहें तो थोड़ा कम भी कर सकते हैं। जीरा डाल दिया, साबुत जीरा आधा चम्मच। जीरा अगर आपको नहीं डालना तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और इन दोनों को थोड़ी देर के लिए कड़कने के लिए, मतलब हल्का सा ब्राउन हो जाए तो उतनी देर के लिए छोड़ दिया है। यहाँ पर मैंने काटे हैं आलू का भुजिया, या आलू को थोड़ा सा मैंने पतला पतला लच्छे की तरह काट लिया है, भुजिया ही बोलेंगे इसको, और इसे मैंने तेल में डाल दिया है। तो आलू सबसे पहले इसलिए डाला क्योंकि आलू थोड़ा मोटा होता है और कच्चा भी है, तो इसको गलने में टाइम लगेगा, तो इसलिए मैंने सबसे पहले आलू डाल दिया और इसे ढक के थोड़ी देर के लिए पका लेते हैं। और ये बहुत जल्दी पक जाएगा, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि आलू जब तेल अच्छा डालते हैं आप तो वो बहुत जल्दी पक जाता है। और ये बिना नमक के भी पक जाता है, कई बार आप बिना नमक के खा के देखिए बहुत अच्छा लगेगा। मैंने यहाँ पे थोड़े से करी पत्ता डाला है, फ्रेश करी पत्ता है, और इसे डाल दिया है। मैंने थोड़ी ज़्यादा ही डाल दी है, तो कोई बात नहीं, पोहे में करी पत्ता बहुत अच्छा लगता है, ज़रूर डालिए। यहाँ पर मैंने दो प्याज काटे थे खूब छोटे छोटे महीन वाले, और उसको डाल दिया। इसे भी साथ में हम भून लेंगे। जैसे ही थोड़ी देर भुनेगा तो इसका जो कलर है वो हल्का सा चेंज हो जाएगा और बस इसे हमें पकाना है, मतलब इसको गलाना तो नहीं है पर थोड़ा सा रेड हो जाए। आलू के साथ पका रहे हैं तो हल्का सा ये गले जैसा हो गया है। और उसके बाद इसमें डालेंगे दो हरी मिर्चें। हरी मिर्च मैं ऊपर से डाल रही हूँ बिना काटे, क्योंकि कई बार बच्चों के मुंह में चली जाती है, तो अगर ऐसा कुछ है तो आप साबुत को बीच से चीरा लगा के और फिर हरी मिर्च डाल दीजिए। मूंगफली जो हमने भुना था वो डाल दिया, थोड़ी सी हल्दी डाली और आधी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाला। ये तीखापन के लिए है क्योंकि जो असली वाले पोहे बन-, बनते हैं ना Kanda poha, वो बहुत ज़्यादा तीखी होती है, कभी खा के देखिएगा। इन सबको मिला दिया। मिलाते ही इसका कलर देख सकते हैं कि कितना सुंदर हो गया है, बहुत ही खिला खिला सा और बहुत ही वाइब्रेंट सा कलर है। नमक डाल देते हैं स्वादानुसार, जो पोहा डालेंगे उसके हिसाब से ही हमें नमक भी डालना है और इसे भी हम चला लेंगे। इसमें कोई मसाला वगैरह ऐसे ख़ास कुछ पड़ता नहीं है, आप चाहें तो थोड़ा सा चाट मसाला डाल सकते हैं। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा फ्रेश हरा धनिया। इसके बदले अगर आपके पास कसूरी मेथी हो तो वो भी डाल सकते हैं, अगर नहीं हो तो कोई बात नहीं, ऐसे भी ये बहुत अच्छा लगेगा। चलिए इसको भी फिर से मैं मिला देती हूँ। और अब जो पोहे हमने पहले से भिगो के रखे थे पानी के साथ और नींबू के रस में डाल के जो रख दिए थे उसको इसके अंदर डाल देते हैं।
आँच को अब बस हमें बंद ही कर देना है, क्योंकि जो कढ़ाई में जो कुकिंग का जो एक होता है ना प्रोसेस वो हो रहा है। तो पोहे को अगर आप ज़्यादा आग पर भूनेंगे तो कुरकुरा हो जाएगा, तो इसलिए आँच को आप बंद कर दें और उसके बाद इसे खूब अच्छे से मिला लें। खूब अच्छे से मिलाने के बाद आपको पता चल जाएगा कि मैं क्यों ऐसा बोल रही हूँ। ये मैंने इसको अच्छे से मिला दिया है और उसके बाद इस पर थोड़ा सा मैंने फिर से फ्रेश हरा धनिया रख दिया है, डाल दिया, क्योंकि हरा धनिया जब डलता है तो बहुत अच्छा लगता है और उसकी खुशबू भी अच्छी लगती है। और इसको डालने के बाद बस हल्का सा मिला देना है और देख सकते हैं कि कितना खिला खिला बना है। तो आपको ऐसे ही खिला खिला और सॉफ्ट वाले बनाने हैं तो इस रेसिपी को पूरा देखिएगा। अगर चैनल पे नए आए हैं ना तो पहले आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन दबा लीजिए, जब नोटिफिकेशन जाएगा कि मैंने कौन सी रेसिपी कब डाली है। वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलिएगा। अब इसे हम सर्व करने के लिए एक दूसरे प्लेट में डालते हैं और यहाँ पर देख सकते हैं कि ये कितना सुंदर लग रहा है। तो चलिए थोड़ा सा ये कलर आपको डाउन लग रहा है क्योंकि रोशनी का शायद से कुछ प्रॉब्लम हुआ है। तो इसको कुछ इस तरीके से हम डालेंगे और इन्जॉय करेंगे। संडे हो या मंडे, ज़रूर बनाइए पोहे की ये रेसिपी और मुझे बताइए कि आपको कैसी लगी। तो मुझे तो बहुत अच्छी लगी, तो आप लोग भी इसको खाइए और मुझे बताइए। ऊपर से थोड़ी सी हरी मिर्च डालेंगे, चाहे तो कच्ची डाल लें या थोड़ा फ्राई करके पहले से ही अगर आपने रखा हुआ है तो वो डाल दें। मैंने फ्राई किया हुआ वाला ही इसके ऊपर रख दिया। और थोड़ा सा नींबू का रस मैं ऊपर से भी निचोड़ रही हूँ, जिससे कि और भी हल्का सा स्वादिष्ट लगे। चलिए फिर से मिलते हैं अगली रेसिपी।